Hello Friends, Good Morning to Everyone, Global Educational Institute में आप सभी का स्वाधत है, आज हम आपको Mathematics की कलास में टिग्नोमेटरी रेसों के कुछ फोरूलाज को एक्सपेल करेंगे, जिनकी हेल्प से आप difficult question को कम समय में और easy way में find कर सकते हैं, आइए सबसे पहले हम आपको बताते हैं Quadrant Rule, Quadrant Rule की हेल्प से आप टिग सिर्ट हरो भी पुली सद्रीव ऐगिर फॉर्ट को एंटी डिग्री फॉर्ट को एंटी डिग्री ग्री सेढक टिग्नडिनड वहता है फॉर्ट को कटिए लगेटरी लिग्री वहता ह। सब्सक्राइब कर सकते हैं अब हम आपको रेसो चेंजिंग रूल के बारे में एक्स्प्लेंग करते हैं रेसो चेंजिंग रूल में दो नियम हैं पहले नियम में रेसो चेंज हो जाता है दूसरे नियम में रेसो चेंज नहीं होता है 90 प्लस माइनस ठीटा 270 प्लस माइनस ठीटा में रेसो चेंज हो जाता है साइन कोस में चेंज होगा, कोस साइन में चेंज होगा, टैन कोट में चेंज होगा, कोशेक सैथ में चेंज होगा, सैक कोशेक में चेंज होगा, कोट टैन में चेंज होगा और दूसरे नियम में 180 plus minus theta और दूसरे नियम में 180 plus minus theta and 360 plus minus theta और only plus minus theta ratio no change यहाँ पर ratio में कोई परिवर्तन नहीं होगा, टिक्नोमेटरी रहेगा, साइन साइन ही रहेगा, कोज कोज ही रहेगा, टैन टैन ही रहेगा, कोज है कोज ही रहेगा, सैक सैक ही रहेगा, कोट कोट ही रहेगा फ्रेंड्स आईए अब हम आपको रेसो चेंजिंग रूल और क्वाडेंट रूल दोनों को मिक्स करके दिखाते हैं जैसे कि sin 90 plus theta is equal to second quadrant में आएगा, second quadrant में sin positive होता है, sin positive हो और 90 plus theta में रेसो change हो जाता है, रेसो बदल जाएगा, sin बदलेगा, cos में is equal to cos theta, इसी परकार sin 180 minus theta भी दूसरे quadrant में होगा, और ये change हो जाएगा, plus sin का sign रहेगा, क्योंकि 180 में कोई भी रेसो change नहीं होता है, और इसी परकार sin 270 plus theta is equal to fourth quadrant में sin minus हो जाता है, और sin बदल कर cos में आजाएगा, cos theta, इसी परकार cos 90 minus theta is equal to first quadrant में, first quadrant में सभी trigonometry है, तो quality होते हैं, तेसो change हो जाएगा, sin में sin theta, cos 270 minus theta is equal to हो जाएगा, third quadrant में, third quadrant में सभी cos minus का हो जाएगा, होगा, और ये बदल कर sin theta में change हो जाएगा, 10 180 plus theta, third quadrant में 10 positive होता है, और 180, French trigonometry, एके अच्छे से अच्छे notes लेने के लिए, आप हमारे चैनल को subscribe करें, bell icon को दबालना नहीं भूले, और वीडियो को like अवश्य करें, जिसे की आपका और हमारा communication भविश्य में एच्छी परकार से चलता रहे, thank you very much,